इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. डोज और कितनी बार आपको इसकी जरूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताये जाएंगे ताकि आपको अपने लक्षनों को नियंतरित करने के लिए सही मत्रा मिल सके. आप इस दवा को खाने के साथ या बिना खाय ले सकते हैं, लेकिन सबसे अधिक लाप प्राप्त करने के लिए प्रती एक दिन इसे एक ही समय पर लें. आम तोर पर इसका असर होने में कुछ सप्ताह लगते हैं. इस दवा को तब तक नियमित रूप से लेना आवश्यक है जब तक आपको इसकी सलाह दी जाती है. भले ही आपको बहतर महसूस हो रहा है. खुराक छूट जाने पर दौरे पर सकते हैं और अगर आप इसे रोक दे लेते हैं तो आपकी स्थिती और भी बिगर सकती है. इसे अचानक कभी नहीं बंद करना चाहिए. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट सिर्दर्द, धुंदली नजर, मिचली आना, उल्टी, चकर आना, ठकान और अस्थिरता हैं. इनमें से अधिकांच गंभीर नहीं है दवा लेते रहें. लेकिन अगर आपको इनसाइड इफेक्ट से परेशानी होती है या ये ठीक नहीं हो रहे हैं, तो डॉक्टर से बात करें. हाला कि अगर आप तवचा पर कोई रैश या लालिमा देखते हैं, तो तुरंत अपने डॉक्टर को यह बात बताएं. इस दवा मामनों में ही आत्महत्या के विचार और व्यवहार पैदा होते हैं. अगर आपका मूड अवसाद ग्रस्थ हो जाता है, तो अपने डॉक्टर को बताएं. हो सकता है यह दवा हर किसी के लिए उचित न हो. इसका उपयोग करने से पहले, अगर आपको कभी दिल की समस्या, कि अवसाद या आत्महत्या के विचार आएं हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं. कई अन्य दवाएं इस दवा के असर को प्रभावित कर सकती हैं, और कुछ को एक साथ नहीं लिया जाना चाहिए. इसलिए आप जो भी दवाएं पहले से ले रही हैं, उसके बारे में डॉक भी बढ़ा सकता है. शुरू करने से पहले और इसका उपयोग करते समय आप सही खुराक ले रहे हैं. यह सुनिश्चित करने में डॉक्टर की मदद करने के लिए आपको अकसर ब्लड टेस्ट की आवश्यक्ता पढ़ सकती है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवा अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद